इंस्टीट्यूट के ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी मित्रों का स्वागत है। मित्र, आज से हम जो है चैप्टर वाइज क्वेश्चन आंसर करवाएंगे। जो आज का टॉपिक है वह प्रागैतिहासिक कला से संबंधित है। प्रागैतिहासिक कला से संबंधित लगभग हम 75 प्रश्न करवाएंगे, जिसमें आज जो है 25 प्रश्न आज रहेंगे, 25 प्रश्न कल करवाएंगे, 25 प्रश्न जो है परसों करवाएंगे। अर्थात जो है प्रागैतिहासिक कला के क्वेश्चन हम 3 दिन हल करवाएंगे। आइए देखते हैं प्रागैतिहासिक कला से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला का पहला क्वेश्चन है आपका, ध्यान दीजिएगा, पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि प्रागैतिहासिक कला का अर्थ है, प्रागैतिहासिक कला का अर्थ है, ए कह रहा है उस समय की कला जब मानव के अस्तित्व का लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं था। उस समय की कला जब मानव के अस्तित्व का लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं था। बी कह रहा है उस समय की कला जब मानव के अस्तित्व के का लिखित साक्ष्य तो, तो लिखित साक्ष्य तो प्राप्त था लेकिन पढ़ा नहीं गया। सी कह रहा है मध्यकालीन कला को हम जो है प्रागैतिहासिक कला कहते हैं, और डी कहता है आधुनिक कला को हम प्रागैतिहासिक कला कहते हैं। बिल्कुल आसान है, चलिए देखा जाए। चलिए पहला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण, ध्यान दीजिएगा, यहां पर शब्द है आपका प्रागैतिहासिक काल। अब ध्यान दीजिएगा मानव जीवन को, मानव जीवन के इतिहास को या मानव जीवन के समय को लिपि तथा लेखन के आधार पर तीन भागों में बांटा जाता है। एक आपका प्रागैतिहासिक काल है, दूसरा आद्य ऐतिहासिक काल है, तीसरा ऐतिहासिक काल है। प्रागैतिहासिक काल किसे कहते हैं? मानव जीवन का वह समय, मानव जीवन का वह समय जब लिपि तथा लेखन की जानकारी नहीं थी, जब लिपि तथा लेखन का ज्ञान प्राप्त नहीं था, मनुष्य असभ्य तथा बर्बर था, वह काल क्या कहलाता है? प्रागैतिहासिक काल। अर्थात आपका ऑप्शन जो है ए जो है बिल्कुल सही है। जो बी कह रहा है उस समय की कला जब मानव के अस्तित्व का लिखित साक्ष्य तो प्राप्त होता है लेकिन पढ़ा नहीं गया, वह काल आपका आद्य ऐतिहासिक काल कहलाता है। आद्य ऐतिहासिक काल किसे कहते हैं? मानव जीवन का वह समय, मानव जीवन का वह समय जब क्या है, जब लिपि तथा लेखन का ज्ञान तो था लेकिन उसको पढ़ा नहीं गया, वह समय आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत था। तो यहां पर प्रागैतिहासिक काल में आपका उत्तर क्या है? ए जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लिखे होंगे उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही। यहां पर हम देख रहे हैं, यहां पर जो है छाया मिश्रा जी, बीना जी, रेणु जी, संध्या जी, छाया जी, आनंद कुमार, संदीप जी, धर्मेंद्र कुमार, प्रतिमा जी, ज्ञान प्रकाश जी, सारे लोगों के उत्तर जो है ए जो है बिल्कुल सही है। ठीक है, यहां पर देखिए कुछ लोगों ने बी लगाया है, आशीष कुमार जी भैया बी जो है वह आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आता है।
ठीक है, यहां पर जो जिन लोगों ने सी इत्यादि लगाया है सारे लोगों के उत्तर क्या है, बिल्कुल गलत है। आइए देखा जाए, अब दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखिए दूसरा प्रश्न आपका क्या कह रहा है, चलिए देखते हैं दूसरा प्रश्न आपसे क्या कह रहा है। चलिए दूसरा प्रश्न कर रहा है आपका प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत आता है। प्रागैतिहासिक काल के, प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत आता है वैदिक काल, हड़प्पा सभ्यता, पाषाण काल, आधुनिक काल। चलिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत आते हैं वैदिक काल, हड़प्पा काल, पाषाण काल, आधुनिक काल। देखिए अगर हम बात करते हैं प्रागैतिहासिक काल की, अगर हम बात करते हैं प्रागैतिहासिक काल का मानव क्या था उस समय, प्रागैतिहासिक काल की अगर हम बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा, प्रागैतिहासिक काल का मतलब है उस समय को, उस समय जो है लिपि तथा लेखन की जानकारी नहीं थी। उस समय क्या था, लिपि तथा लेखन का ज्ञान नहीं था। मनुष्य असभ्य तथा बर्बर था। मनुष्य असभ्य तथा क्या था, बर्बर था। जो तीसरा महत्वपूर्ण बात है, उस समय जो है मनुष्य का भोजन क्या था, शिकार एवं आखेट था। शिकार तथा आखेट था। अब जो है शिकार तथा आखेट जब भी कोई मानव करेगा, किसी का भी, जब कोई मानव जो है किसी जो है किसी पशु या किसी त्याग का जब शिकार करेगा, शिकार के लिए हथियार चाहिए। और हथियार किसका बना था इस समय? इस समय जो है पत्थर के हथियारों से शिकार करता था। पत्थर के हथियारों से जो है वह शिकार करता था। तीसरा, जंगल के हिंसक जानवरों से बचने के लिए, हिंसक जानवरों से बचने के लिए वह किसका प्रयोग करता था? वह पत्थर के हथियारों का प्रयोग करता था। उसके बाद देखा जाए कि हिंसक जानवरों से बचने और प्राकृतिक आपदा से बचने के लिए, प्राकृतिक आपदा से बचने के लिए वह प्राकृतिक निर्मित गुफाओं में रहता था। वह किसमें रहता था? प्रकृति निर्मित गुफा में रहता था। अब जिसको हम क्या कहेंगे, शैलाश्रय कहेंगे। अब ध्यान दीजिएगा, अब ध्यान दीजिए, प्रागैतिहासिक काल के मानव के जीवन में पत्थर की भूमिका अनिवार्य थी। अर्थात प्रागैतिहासिक काल के मानव के जीवन में पत्थर की भूमिका अनिवार्य थी, इसीलिए प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत आपका पाषाण काल आता है। ठीक है, इसीलिए प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत क्या आता है, आपका पाषाण काल आता है। वैदिक काल तथा हड़प्पा सभ्यता, ये दोनों आपके आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आते हैं। तो आपका उत्तर क्या है, सी जो है बिल्कुल सही है। जो भी भाई बंधु ऑप्शन सी लिखे होंगे उनके उत्तर क्या है, सी जो है बिल्कुल सही है। आप लोगों की संख्या बिल्कुल कम है, इसीलिए आप लोगों के जितने भी कला ग्रुप हैं, आप लोगों से संबंधित जितने भी जो है कला ग्रुप है जिससे आप जुड़े हुए हैं, जो आपके इष्ट मित्र दोस्त यार हैं, सबको जो है एक बार वीडियो शेयर कर दीजिए। अभी मुश्किल से दूसरा प्रश्न हुआ है और आपके मित्र भी जो है कुछ प्रश्नों का लाभ अर्जित कर सकें। चलिए चलते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ। देखिए तीसरा प्रश्न आपसे कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, तीसरा प्रश्न कह रहा है भारत में प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमाण प्राप्त होते हैं। ध्यान दीजिएगा, भारत में प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमाण प्राप्त होते हैं। यहां पर मतलब यह है कि भारत में जो है प्रागैतिहासिक चित्रों की जानकारी प्राप्त होती है, या भारत में प्रागैतिहासिक चित्र कब से प्राप्त होते हैं, ये बताया जाता है। भारत में प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमाण प्राप्त होते हैं, या जो है भारत में प्रागैतिहासिक चित्रों की जो है खोज किस काल में हुआ। ए है आपका पूर्वा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल, हड़प्पा काल। अगर देखा जाए तो भारत में प्रागैतिहासिक चित्रों की प्राचीनता लगभग कितना है, 5000 ईसा पूर्व माना जाता है। भारत में प्रागैतिहासिक चित्रों की प्राचीनता कितनी मानी जाती है, 5000 ईसा पूर्व, अर्थात वर्तमान से देखा जाए तो आज से 7000 वर्ष पहले। ठीक है, तो जो यह काल है 5000 ईसा पूर्व, यह किसके अंतर्गत आता है, यह नव पाषाण काल के अंतर्गत आता है। अर्थात आपका ऑप्शन सी क्या है, बिल्कुल सही है। अर्थात तीसरे का जो भी भाई उत्तर सी लगाए हैं, तीसरे प्रश्न का उत्तर जो भी मित्र आंसर सी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है, बिल्कुल सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला आपका चौथा प्रश्न। चलिए चौथा प्रश्न कर रहा है भारतीय चित्रकला का इतिहास कितने वर्षों का है। ध्यान दें, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि भारतीय चित्रकला का इतिहास कितने वर्षों का है। तो आज यहां बात होती भारतीय चित्रकला का इतिहास मतलब उसकी प्राचीनता से संबंधित है। भारतीय चित्रकला का इतिहास कितने वर्षों का है, तो अर्थात इसकी प्राचीनता से संबंधित माना जा रहा है। और प्राचीनता का मतलब जो है वह प्रागैतिहासिक चित्र के बारे में पूछ रहा है। किसके बारे में? वह प्रागैतिहासिक चित्र के बारे में पूछ रहा है। और प्रागैतिहासिक चित्रकला की जो प्राचीनता है वह लगभग 5000 ईसा पूर्व माना जाता है। और वर्तमान से आप देखेंगे तो यह कितना हो जाएगा, 7000 वर्ष। 7000 वर्ष। तो आपका उत्तर क्या है, डी जो है बिल्कुल सही है। जो भी भाई बहन चौथे का उत्तर डी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है, बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए चार प्रश्न आपके हो गए। ठीक है, और आपकी संख्या बढ़ नहीं रही, एक बार आप लोग थोड़ा संख्या बढ़ाइए। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पर, आपका पांचवां प्रश्न, ध्यान दीजिएगा पांचवां प्रश्न। चलिए पांचवां प्रश्न कर रहा है भारत में प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की खोज। भारत में प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की खोज कब और कहां हुई?
ध्यान दीजिएगा। अब बात आती है भारत में प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की खोज किसने किया? यूरोपियों ने किया। कौन किया? यूरोपी ने किया। अब यूरोपियों में कई थे, उसमें जो है पुर्तगाली थे, डच थे, डेनिश थे, अंग्रेज थे, फ्रांसीसी थे, तो उनमें जो है अंग्रेजों ने किया। भारत में प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज किसने किया? अंग्रेजों ने किया। कहां पर किया? ए बताया जा रहा है 1880 ईस्वी में मिर्जापुर उत्तर प्रदेश, बी बताया जा रहा है उन्नीस सौ अट्ठावन भीमबेटका मध्य प्रदेश, सी बताया जा रहा है 1932 ईस्वी में पंचमढ़ी मध्य प्रदेश, सी बताया जा रहा है 1922 ईस्वी में होशंगाबाद मध्य प्रदेश। अब देखिए यहां भारत में प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की खोज कब और कहां होती है? तो भारत में प्रागैतिहासिक जो है शिला चित्रों की खोज 1880 ईस्वी में मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में होती है, ठीक है। और खोजकर्ता कौन है? आर्चीबाल्ड कार्लाइल साहब है। तो आपका उत्तर जो है ए बिल्कुल सही है। यह सब भी आपके प्रागैतिहासिक कालीन स्थल हैं जहां से प्रागैतिहासिक चित्र प्राप्त होते हैं। उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में भीमबेटका की खोज हुई जो आपके मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है, वी एस वाकणकर महोदय ने खोजा। 1932 ईस्वी में जो है पंचमढ़ी की खोज जो है जी आर हंटर महोदय ने किया, ठीक है, जी आर हंटर महोदय ने किया। और 1922 ईस्वी में होशंगाबाद के प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज जो है मनोरंजन घोष ने किया। यह आपके लिए जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है और यहां से निश्चित रूप से जो है आपका क्वेश्चन पूछता है कि 1922 ईस्वी में जो है, ठीक है, 1922 ईस्वी में जो है किसने खोज किया? तो मनोरंजन घोष ने होशंगाबाद के चित्रों की खोज किया। जी आर हंटर ने 1932 ईस्वी में पंचमढ़ी की गुफा चित्रों की खोज किया। उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में वी एस वाकणकर महोदय ने भीमबेटका के चित्रों की खोज किया, ठीक है। और सर्वप्रथम भारत में जो है प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की खोज 1880 ईस्वी में हुआ। कहां पर हुआ? मिर्जापुर। मिर्जापुर कहां है? उत्तर प्रदेश में, जिसके खोजकर्ता जो है आर्चीबाल्ड कार्लाइल साहब है। तो आपका उत्तर क्या है? ए जो है बिल्कुल सही है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने। चलिए छठवां प्रश्न देख लिया जाए तो छठवां प्रश्न करा, भारत में प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की खोज किसने की? ध्यान दीजिएगा कि भारत में प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की खोज किसने की। अब आप जानते हैं भारत में प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की खोज कहां कब होती है? 1880 ईस्वी में हुआ।
कहां पर हुआ? आप जानते हैं मिर्जापुर में हुआ। मिर्जापुर किस प्रदेश में है? यह उत्तर प्रदेश में स्थित है, ठीक है। और किस पहाड़ी पर पाया गया? वह आपका कैमूर पहाड़ी पर है। किस नदी घाटी में? वह कौन सी नदी घाटी है? सोन नदी घाटी में, ठीक। अब यहां पर खोजकर्ता कौन है? ए आपका बताया जा रहा है आर्चीबाल्ड कार्लाइल, बी है आपके जॉन मार्शल, सी है आपके जी आर हंटर और डी है आपके मनोरंजन घोष। अगर यहां पर देखा जाए भारत में प्रागैतिहासिक शिला चित्रों की खोज आर्चीबाल्ड कार्लाइल ने किया, ठीक है। तो आपका उत्तर ए जो है बिल्कुल सही है। जी आर हंटर महोदय जो है यह पंचमढ़ी गुफा चित्रों की खोज करते हैं। मनोरंजन घोष साहब जो है यह होशंगाबाद के चित्रों की खोज करते हैं। चलिए छठवां प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए एक बार हम देखना चाहते हैं, आप लोगों की संख्या 232 है, ठीक है, इसको आप लोग 500 क्रॉस करवा दीजिए, ठीक है। इसकी संख्या कितना? इसकी संख्या जो है 500 क्रॉस करवा दीजिए आज। अगर आप लोग चाहेंगे तो निश्चित रूप से यह संख्या जो है 500 क्रॉस हो सकती है। चलिए आगे देखा जाए, अगला प्रश्न ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला का मुख्य विषय क्या है? यहां पर ध्यान दीजिएगा, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला का मुख्य विषय, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला का मुख्य विषय क्या है? यहां पर आपको मुख्य विषय पूछ रहा है। देखिए चित्र तो मनोरंजन से संबंधित चित्र बने, शिकार से संबंधित चित्र बने, कुश्ती इत्यादि से संबंधित चित्र बने, जो है पशुओं के चित्र बने, तमाम चित्र जो है जादू टोना भय से संबंधित चित्र बने। लेकिन यहां पर जो क्वेश्चन पूछ रहा है वह मुख्य विषय पूछ रहा है और भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रों का जो मुख्य विषय है वह शिकार तथा आखेट से संबंधित चित्र बनाए गए हैं। तो आपका उत्तर क्या है? बी जो है बिल्कुल सही है। जो भी भाई बंधु ऑप्शन बी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही हैं, ठीक है, उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। अगला प्रश्न है आपका आठवां प्रश्न। चलिए आठवां प्रश्न आपसे कह रहा है, ध्यान दीजिएगा कि प्रागैतिहासिक काल के चित्रों में किस शैली का अधिक प्रयोग हुआ है? प्रागैतिहासिक काल के चित्रों में किस शैली का अधिक प्रयोग हुआ है? चलिए देखते हैं। देखिए जो प्रागैतिहासिक काल के चित्र हैं वह रेखा चित्र हैं। वह कैसे चित्र हैं? वह आपके रेखा चित्र हैं। अब ऑप्शन के आधार पर देखा जाए, ए कह रहा नाग शैली, बी कह रहा यक्ष शैली, सी कह रहा बेसर से। पहले तीनों की बात कर लेते हैं। नाग शैली और यक्ष शैली जो है यह बौद्ध शैली है, यह बौद्ध चित्रकला शैली है। अगर हम बेसर शैली की बात करते हैं, आप ध्यान दिए होंगे नागर शैली, बेसर शैली, द्रविड़ शैली, ये तीनों जो है मंदिर स्थापत्य शैली माने जाते हैं, जिसमें से बेसर शैली क्या है आपका मंदिर स्थापत्य शैली है, अर्थात नाग शैली और यक्ष शैली यह बौद्ध चित्र शैली है, बेसर शैली आपका मंदिर स्थापत्य शैली है। और प्रागैतिहासिक काल में हमको चित्रों में छेपांकन शैली का प्रभाव दिखाई देता है। छेपांकन शैली के हमको चित्र मिले हैं, तो आपके उत्तर डी जो है बिल्कुल सही है। तो आपका उत्तर क्या है? आपका उत्तर जो है डी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन डी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही है। चलिए, यह डी जो है बिल्कुल सही है। यह दोनों बौद्ध धर्म से संबंधित है, बौद्ध धर्म चित्रकला शैली है, बेसर शैली आपका क्या है? मंदिर स्थापत्य शैली है। तो छिप यहां बचा कौन? छेपांकन शैली। हम देखते हैं आपको कि प्रागैतिहासिक काल में छेपांकन शैली के प्रमाण प्राप्त होते हैं। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न आपका नौवां प्रश्न। चलिए नौवां प्रश्न कर रहा है प्रागैतिहासिक चित्रों में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया गया है? बिल्कुल आसान प्रश्न है। प्रागैतिहासिक काल में चित्रों में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया गया है? यहां पर खनिज रंग, इसी को हम क्या कहते हैं? भूमिज रंग भी कहते हैं, जल रंग, तैल रंग, कोई नहीं। तो चलिए अगर यहां पर देखा जाए तो इसमें जल रंग आप जानते हैं, तैल रंग, तो यह तो बड़ी जो है, यह जो है, जो यह विधि थी जल रंग और तैल रंग, तो यह तो बहुत बाद में आया। तो यहां पर जिस प्रागैतिहासिक काल में जिन रंगों का प्रयोग किया गया वह क्या है आपका खनिज रंग, जिसको हम भूमिज रंग कहते हैं, जिसमें सर्वाधिक जो है लाल तथा गेरू रंग का प्रयोग किया गया। प्रागैतिहासिक काल में लाल तथा गेरू रंग का क्या किया गया? सर्वाधिक प्रयोग किया गया है। तो आपका उत्तर क्या है? ए जो है बिल्कुल सही है। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही है। चलिए बहुत अच्छा, आप लोगों का जवाब बिल्कुल अच्छा आ रहा है, ठीक है, और आप लोग बहुत ही मेहनत कर रहे हैं और आप लोगों ने प्रयास भी किया है, संख्या भी बढ़ा दिया है आप लोगों ने, और हम दोबारा नहीं कहेंगे आप लोगों से, आप लोग समझदार हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। अगला प्रश्न आपका दसवां प्रश्न कर रहा है प्रागैतिहासिक काल में सर्वाधिक किस रंग का प्रयोग हुआ है? ध्यान दीजिएगा, बताया जा रहा है प्रागैतिहासिक काल में सर्वाधिक किस रंग का प्रयोग हुआ है।
तो यहां पर अगर हम देखते हैं तो यहां पर कहीं हरे रंग का भी प्रयोग हुआ है, पीले रंग का भी प्रयोग हुआ है, सफेद रंग का भी प्रयोग हुआ है, गेरू तथा लाल रंग का भी प्रयोग हुआ। अगर इन सारे रंगों की बात करते हैं तो प्रागैतिहासिक कालीन चित्रों में सर्वाधिक किस रंग का प्रयोग हुआ है, वह क्या है? गेरू तथा लाल रंग का प्रयोग हुआ है। और यह प्रश्न बहुत ज्यादा पूछता है, तो आपका उत्तर क्या है? सी जो है बिल्कुल सही है। जो भी भाई बंधु ऑप्शन सी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही। आगे चलते हैं ग्यारहवें प्रश्न पर। चलिए आइए चलते हैं ग्यारहवें प्रश्न पर। अब आपका यह सिलसिला लगातार जारी रहेगा, जो चैप्टर वाइज जो क्वेश्चन आंसर है यह लगातार जारी रहेगा। जैसे मान लीजिए आपके प्रागैतिहासिक काल की अगर हम बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा, अगर हम प्रागैतिहासिक काल की बात करते हैं, प्रागैतिहासिक काल में कुल हम पचहत्तर प्रश्न करवाएंगे। एक दिन जो है कितने प्रश्न करवाएंगे? पच्चीस प्रश्न। अर्थात प्रागैतिहासिक काल की श्रृंखला, प्रश्नों की श्रृंखला आपकी तीन दिन चलेगी और निश्चित रूप से यह आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगी। इसी प्रकार प्रागैतिहासिक काल के बाद आद्य ऐतिहासिक काल चलेगा। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो जो है उसके बाद जो है आद्य ऐतिहासिक काल में हड़प्पा सभ्यता, वैदिक सभ्यता से क्वेश्चन रहेंगे। इसके बाद जो है छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व से जो है क्वेश्चन स्टार्ट होगा, मौर्य काल तक के क्वेश्चन रहेंगे जो आपसे संबंधित क्वेश्चन होगा। उसके बाद मंदिर स्थापत्य से संबंधित क्वेश्चन होगा। उसके बाद सल्तनत काल, मुगल का, राजस्थानी शैली, पहाड़ी शैली, उसके बाद जो है आधुनिक कला, उसके बाद जो है समकालीन कलाओं में जो आपके ग्रुप वाइज हैं, हम सारे के सारे इसी प्रकार क्वेश्चन आंसर हल करवाएंगे। बस आप लोग लगातार बने रहिए और निश्चित रूप से जो है यह जो आपका जो हम क्वेश्चन हल करवा रहे हैं, जो PRACTICE SET आपका चल रहा है, यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होगी। चलिए आगे चलते हैं। यहां पर आपका क्या प्रागैतिहासिक मानव रंगों में मिलाता था। प्रागैतिहासिक काल का मानव रंगों में क्या मिलाता था? ए बताया जा रहा है जल, बी है शहद, सी है दूध और डी है पशुओं की चर्बी। यहां पर ध्यान दीजिएगा, प्रागैतिहासिक कालीन मानव रंगों में जो है पशुओं की चर्बी मिलाता था। क्या मिलाता था? पशुओं की चर्बी। आपका उत्तर क्या है? डी जो है बिल्कुल सही है। जो भी भाई बंधु आखिर जो है डी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है भैया, बारहवां प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ध्यान दीजिएगा, बारहवां प्रश्न कह रहा है भारत में प्रागैतिहासिक चित्रों का धरातल क्या है। अब देखिए चित्रों के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या होता है? धरातल होता है। कि बिना धरातल के आप भाव ही नहीं व्यक्त कर सकते हैं। अर्थात जो आपका जो चित्रों का जो क्या है, जो भाव है, उसको आप मूर्त रूप नहीं दे सकते। अर्थात चित्रों के लिए सबसे मूल क्या है? धरातल।
अब यहां पर बताया जा रहा है प्रागैतिहासिक चित्रों के धरातल क्या हैं। ए बताया गया कि लकड़ी पर चित्र बनाए गए, बी है आपके ताड़पत्र पर चित्र बनाए गए, सी है शिला या चट्टान पर चित्र बनाए गए और डी है आपके चमड़े पर चित्र बनाए गए। तो यहां पर अगर हम देखते हैं भारत में प्रागैतिहासिक चित्रों, अगर प्रागैतिहासिक चित्रकला की बात आती है, प्रागैतिहासिक कालीन मानव चित्र बनाने के लिए जिस धरातल का प्रयोग करता था वह शिला या चट्टाने होती थी। तो आपका उत्तर क्या है? सी जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन सी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही हैं। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपका जो है तेरहवां प्रश्न होगा। तेरहवां प्रश्न करा आदिमानव द्वारा बनाए गए चित्र हैं। आदिमानव द्वारा बनाए गए चित्र क्या कहलाते हैं? ए है आपका गुहा चित्र, बी है ताड़पत्र चित्र, सी है पट चित्र और बी है आपका काष्ठ चित्र। देखिए काष्ठ चित्र मतलब जो है लकड़ी पर बनाया गया चित्र, उस समय का मानव लकड़ी पर चित्र नहीं बनाता था, यह गलत है। पट चित्र मतलब कपड़े पर बनाए गए चित्र, यह भी गलत है। ताड़पत्र पर यह भी गलत है। अर्थात उस आदि मानव जो है गुफाओं की दीवारों एवं जो है छतों पर चित्रांकन करता है, जिसको हम गुहा चित्र कहते हैं। तो आपका ऑप्शन क्या है? ए जो है बिल्कुल सही है। तेरह प्रश्न का उत्तर क्या है आपका? ए जो है बिल्कुल सही। आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं, चौदहवां प्रश्न। चलिए चौदहवां प्रश्न करा प्रागैतिहासिक कालीन मानी मानव ने, ध्यान दीजिएगा, प्रागैतिहासिक कालीन मानव ने किसके बने औजारों का प्रयोग किया? अर्थात जो प्रागैतिहासिक काल का मानव था वह किस चीज के बने औजारों का प्रयोग करता था? ए है लोहा, बी है पकी मिट्टी का, सी है पत्थर लकड़ी हड्डी का और डी है कोई नहीं। देखिए अगर हम लोहे की बात करते हैं तो उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक कालीन ग्रंथों में जो है हमके लो, हमको लोहे की जानकारी प्राप्त होती है। अर्थात लोहा उस काल में था ही नहीं, तो प्रयोग क्या करेंगे, यह बिल्कुल गलत है। दूसरा है पकी मिट्टी। अगर हम पकी मिट्टी की बात करते हैं तो मानव ने नव पाषाण काल में जो है मिट्टी को पकाना चालू किया था, ठीक है। तो पकी मिट्टी से बने हमको औजारों के प्रमाण प्राप्त नहीं होते हैं, तो आपका यह क्या है, बिल्कुल गलत। और उस समय का मानव जो है लकड़ी हड्डी के जो है जो है हथियारों का प्रयोग करता था, लेकिन उसके प्रमाण नहीं मिले, लेकिन निश्चित रूप से मानव करता होगा। लेकिन जो हमको प्रमाण मिलते हैं वह पत्थर के हथियारों का प्रमाण मिलते हैं। तो ऑप्शन के आधार पे आपका सी जो है बिल्कुल सही है। जो भी मित्र ऑप्शन सी लगाए हैं उनके उत्तर क्या है, बिल्कुल सही है। चलिए मित्र चलते हैं अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। आप लोगों की संख्या थोड़ा सा और बढ़ा दीजिए, ठीक है, तो कम से कम 300 तो क्रॉस करा दीजिए आप लोग।
चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है आपका, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पंद्रहवां प्रश्न, भारत में भारत में सर्वप्रथम किस स्थान से पूर्व पाषाण कालीन औजारों की खोज हुई थी? भारत में सर्वप्रथम किस स्थान से पूर्ण पाषाण कालीन औजारों की खोज हुई थी? ए बताया जा रहा है पल्लवरम, बी है अतिपक्कम, सी है करनूल, डी है भीमबेटका। अगर यहां पर देखा जाए तो भारत में जो है प्रागैतिहासिक जो है औजारों की खोज के बारे में अगर देखा जाए तो यह कहां से होता है? यह पल्लवरम से होता है। कहां से हुआ भैया? यह पल्लवरम से जो है जानकारी प्राप्त होती है। तो जिसके बारे में हमने आपको बताया भी था, हमने आपको इसके पहले जब भी क्वेश्चन यहां सेल करा तो हमने बताया भारत में प्रागैतिहासिक अध्ययन का प्रारंभ 13 मई अठारह को माना जाता है, जब भारतीय सर्वेक्षण विभाग के विद्वान रॉबर्ट ब्रूसफुट जो भूवैज्ञानिक पुरातत्वविद थे, उन्होंने 13 मई अठारह ईस्वी में मद्रास के समीप पल्लवरम नामक स्थान पे जो है खुदाई करवाई, जहां से हमको पत्थर के औजार प्राप्त होते हैं। अगले ही वर्ष अठारह ईस्वी में अतिपक्कम, तमिलनाडु के अतिपक्कम नामक स्थान से खुदाई, वहां से भी हमको पत्थर के औजार प्राप्त हुए और ये सब सब के सब पत्थर जो है आपके प्रागैतिहासिक काल से संबंधित थे। तो आपका उत्तर क्या है? पल्लवरम। ठीक है, इसकी खोज अठारह ईस्वी में यहां से पत्थर के औजार प्राप्त हुए थे, अठारह में यहां, अर्थात आपका उत्तर जो है ए जो है बिल्कुल सही होगा। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लगाए हैं उनके उत्तर क्या है, बिल्कुल सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। बिल्कुल सही, रॉबर्ट ब्रूसफुट द्वारा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न आपका है सोलहवां पर, करा पूर्ण पूर्व पाषाण कालीन मानव को पुकारा जाता था। पूर्व पूर्ण पाषाण कालीन मानव को पुकारा जाता था। आइसमैन, इंडसमैन, क्वार्टजाइटमैन या कोई नहीं। सोलहवां पर देखिए, पूर्ण पूरा पाषाण कालीन मानव पत्थर के हथियारों के लिए क्वार्टजाइट पत्थर का प्रयोग करता था। इसका क्वार्टजाइट पत्थर का प्रयोग करता था, इसीलिए जो है पूरा पाषाण कालीन मानव को क्वार्टजाइटी मैन के नाम से जानता है। इसको क्या कहा जाता है? क्वार्टजाइटी मैन के नाम से जाना जाता है। क्वार्टजाइटी मैन के नाम से जाना जाता है, क्योंकि पूरा पाषाण कालीन मानव जो है पत्थर के हथियारों के लिए क्वार्टजाइट पत्थर का प्रयोग करता था, इसीलिए पूरा पाषाण कालीन मानव को जो है क्वार्टजाइटी मैन के नाम से जाना जाता है। तो आपका उत्तर क्या है? सी जो है बिल्कुल सही है। चलिए अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं।
आपका सत्रहवां प्रश्न है, प्रागैतिहासिक शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रागैतिहासिक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? यहां पर ए बताया जा रहा है डेनियल विल्सन ने, बी जॉन मार्शल ने, सी कनिंघम ने, डी मैके ने। प्रागैतिहासिक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? प्रागैतिहासिक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम डेनियल विल्सन ने अपनी पुस्तक में किया था। तो आपका उत्तर क्या है? ए जो है बिल्कुल सही है। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही हैं। चलिए अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। अठारहवां प्रश्न, अठारहवां प्रश्न करा प्रागैतिहासिक चित्र सर्वप्रथम खोजे गए थे। यहां पर देखा जाए प्रागैतिहासिक चित्र सर्वप्रथम कहां पर खोजे गए? आप जानते हैं प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज कहां पर हुई थी? मिर्जापुर में। ठीक है, कहां पर हुआ था? मिर्जापुर में। और कौन सा चित्र, किस स्थान के चित्रों को खोजा गया था? घोड़मंगर। प्रागैतिहासिक चित्र सर्वप्रथम खोजे गए थे मिर्जापुर में, और कौन सा स्थान था? वह घोड़मंगर स्थान था। आपका उत्तर क्या है? ए जो है बिल्कुल सही है। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही है। चलिए मित्र चलते हैं अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। आपका उन्नीसवां प्रश्न, उन्नीसवां प्रश्न करा भारत में मानव का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य मिला है। भारत में मानव का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य मिला है। ए बताया जा रहा बेल्लारी में, बी हथनेरा नर्मदा नदी घाटी, सी कश्मीर में और डी भीमबेटका में। अब देखिए देखा जाए तो पूरा पाषाण कालीन, पूरा पाषाण कालीन मानव के अवशेष जो है हमको कहां से मिलते हैं? पूरा पाषाण कालीन मानव के अवशेष कहां से मिलते हैं? हथनेरा। हथनेरा कहां पर स्थित है? यह आपके मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित है। यह कहां पर? यह मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित है। यहां से हमको सबसे प्राचीनतम मानव अवशेष के प्रमाण प्राप्त होते हैं। यह भी आपके बिल्कुल सही है। ठीक है, अगर मानव अस्थि पंजर की बात किया जाए या संपूर्ण मानव ढांचे की बात किया जाए तो वह हमको कहां पर प्राप्त होता है? वह मध्य पाषाणकालीन स्थल है। मध्य पाषाणकालीन स्थल सराय नाहर राय से, सराय नाहर राय से हमको मानव अस्थि पंजर के प्रमाण प्राप्त होते हैं, अर्थात मानव प्रारूप के प्रमाण प्राप्त होते हैं। जबकि हमको हथनेरा नर्मदा नदी घाटी से मानव के अवशेष अर्थात वहां से खोपड़ी मिला है जो पूर्व पाषाण कालीन मानव का है। तो यहां बताया गया भारत में मानव का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य कहां से मिला है, तो वह क्या है आपका हथनेरा नर्मदा नदी घाटी। यहां से हमको मानव का अवशेष खोपड़ी मिली है जो आपके मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित है। तो आपका उत्तर क्या है? बी जो है बिल्कुल सही है। अगर आपसे मानव प्रारूप की बात करता है तो मानव प्रारूप आपके मध्य पाषाण काल में मिलता है। स्थान कौन है? सराय नाहर राय, और जो आपके प्रतापगढ़ में क्या है? स्थित है।
चलिए चलते हैं अगले प्रश्न में। इसमें आपका उत्तर जो है बी जो है बिल्कुल सही है। चलते हैं अगले प्रश्न, आपका बीसवां प्रश्न। बीसवां प्रश्न ध्यान दीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है यह, ध्यान दीजिएगा। इनमें आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा कथन गलत है, इनमें से कौन सा कथन गलत है। आगे देखिएगा, भारतीय प्रागैतिहासिक अध्ययन का प्रारंभकर्ता रॉबर्ट ब्रूसफुट है। ठीक है, रॉबर्ट ब्रूसफुट को क्या माना जाता है? प्राक इतिहास का जनक माना जाता है। ठीक है, रॉबर्ट ब्रूसफुट को क्या माना जाता है? प्राक इतिहास का जनक माना जाता है। तो भारतीय प्रागैतिहासिक अध्ययन अध्ययन का प्रारंभकर्ता रॉबर्ट ब्रूसफुट है, यह बिल्कुल सही है। दूसरा है, रॉबर्ट ब्रूसफुट भूवैज्ञानिक पुरातत्वविद थे, यह भी आपका बिल्कुल सही है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जनक या भारतीय पुरातत्व विभाग, ठीक है, यहां पर सर्वेक्षण ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। भारतीय पुरातत्व विभाग के जनक कौन माने जाते हैं? अलेक्जेंडर कनिंघम, यह भी जो है बिल्कुल सही है। आगे देखिए, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब हुआ था? तो यह आपका है 1861। ठीक है, यह क्या है आपका 1871 नहीं, अर्थात यही आपका क्या है गलत है। तो ऑप्शन डी आपका क्या है बिल्कुल सही है। जो भी भाई बंधु ऑप्शन जो है डी लगाए हैं वह जो है बिल्कुल सही है। चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आप ध्यान दीजिएगा जो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका इक्कीसवां प्रश्न। इक्कीसवां प्रश्न करा प्री हिस्टोरिक इंडिया, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है यह। यह जो है प्रागैतिहासिक कालीन कुछ पुस्तक हैं। प्री हिस्टोरिक, प्री हिस्टोरिक इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ए है स्टुअर्ट पिगट हैं, बी आर्चीबाल्ड कार्लाइल साहब हैं, सी कॉकबर्न हैं, डी जॉन मार्शल हैं। प्री हिस्टोरिक इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? चलिए जल्दी जल्दी आप लोग बताइएगा। प्री हिस्टोरिक इंडिया, प्री हिस्टोरिक, बहुत अच्छा आप लोग के जवाब आ रहे हैं। प्री हिस्टोरिक इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? वह कौन है? स्टुअर्ट पिगट। आपका उत्तर क्या है? ए जो है बिल्कुल सही। जो भी भाई बंधु ऑप्शन ए लगाए हैं उनके उत्तर क्या है? बिल्कुल सही है। आइए चलते हैं, आपका बाईसवां प्रश्न कर रहा है प्री हिस्टोरिक पेंटिंग नामक पुस्तक के लेखक कौन है? ध्यान दीजिएगा, प्री हिस्टोरिक पेंटिंग नामक पुस्तक के लेखक कौन है? अभी हमने आपसे क्या पूछा पिछला क्वेश्चन, प्री हिस्टोरिक इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो आप लोगों ने क्या बताया? स्टुअर्ट पिगट। अब दूसरा क्वेश्चन है प्री हिस्टोरिक पेंटिंग नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक कौन है? ब्राडिक महोदय हैं। कहां पर? ब्राडिक महोदय। आपका बी ऑप्शन, ऑप्शन ही ऐसा बना है आप तुरंत बता देंगे। तो आपका ऑप्शन क्या है? बी जो है बिल्कुल सही है। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर चलते हैं, आपका तेईसवां प्रश्न। ध्यान दीजिएगा, तेईसवां प्रश्न, सर्वप्रथम समाधान के प्रमाण प्राप्त होते हैं। सर्वप्रथम समाधान के प्रमाण प्राप्त होते हैं।
ए है पूरा पाषाण काल, बी है मध्य पाषाण काल, सी है नौ पाषाण काल, डी है हड़प्पा काल। अब देखिए, अगर हम बात करते हैं, अगर हम पाषाण काल की बात करते हैं, पाषाण काल को जो है पत्थर के पत्थर के हथियारों के विकास क्रम के आधार पर तीन भागों में बांटा गया, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नौ पाषाण काल। अगर हम पूरा पाषाण काल की बात करते हैं, पूरा पाषाण काल में किसी भी कब्र के प्रमाण हमको नहीं प्राप्त हुए हैं। सिर्फ पूरा पाषाण काल में हथनेरा जो नर्मदा नदी घाटी में स्थित है, यहां पर सिर्फ हमको एक मानव का कंकाल मिला है। लेकिन अगर हम मध्य पाषाण काल में आते हैं तो मध्य पाषाण काल में हमको जो है महदहा, महदहा और स्थान कौन है, दमदमा, यहां से हमको जो है समाधान के प्रमाण प्राप्त होते हैं। किसके प्रमाण प्राप्त होते हैं? यहां पे समाधान अर्थात यहां पर कब्र के प्रमाण जो है प्राप्त होते हैं। तो आपका उत्तर क्या है? बी जो है बिल्कुल सही है। सर्वप्रथम की बात कर रहा है, पूरा पाषाण काल के बाद आपका मध्य पाषाण काल आता है, जिसमें महदहा दमदमा जो आपके जो है प्रतापगढ़ में स्थित है, यहां से समाधान या कब्र के प्रमाण जो है प्राप्त हुए हैं। चलिए अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। आपका चौबीसवां प्रश्न जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, देखते हैं। चौबीसवां प्रश्न करा, पूर्व पाषाण काल और नवपाषाण काल के संधि काल को कहा जाता है। देखिए, पूरा पाषाण काल और नवपाषाण काल के संधि काल को कहा जाता है। तो संधि काल को क्या कहा जाता है? संधि काल को जो है मध्य पाषाण काल कहा जाता है। पूर्व पूर्व पाषाण काल और नव पाषाण काल के संधि काल को क्या कहा जाता है? मध्य पाषाण काल। इसी को हम क्या कहते हैं? इसी को हम संक्रमण काल के नाम से जानते हैं। ठीक है, इसी को हम किस नाम से जानते हैं? इसी को हम संक्रमण काल के नाम से जानते हैं। तो आपका उत्तर क्या है? ए जो है बिल्कुल सही है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। आज के जो है महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला का यह लास्ट क्वेश्चन है। पच्चीसवां प्रश्न बताया जाता है, माइक्रोलिथिक या छोटे औजार का प्रयोग किया गया। माइक्रोलिथिक या जो है छोटे औजार का प्रयोग किया गया। ध्यान दीजिएगा, देखिए अगर पूरा पाषाण काल में देखा जाए तो पूरा पाषाण काल में कैसे औजारों के प्रयोग किए गए? बड़े औजारों के प्रयोग किए गए, भद्दे तथा बेडौल बेडौल औजारों के प्रयोग किए गए। मध्य पाषाण काल की बात करते हैं तो यहां पर जो है छोटे औजारों के प्रयोग किए गए, छोटे औजारों के औजारों के प्रयोग किए गए, ज्यामितीय औजारों के जो है प्रयोग यहां पर किए गए। नौ पाषाण काल में हम देखा जाए तो इस समय जो है घर्षण तकनीक, घर्षण औजारों के प्रयोग किए गए, पालिशदार पालिशदार या चमकदार जो है औजारों के प्रयोग किए गए। ठीक, अब यहाँ पर कह रहा है माइक्रोलिथिक या छोटे औजारों का प्रयोग कब किया गया? तो यह जो है मेसोलिथिक का एज में किया गया, मेसोलिथिक एज में किया गया, जिसका संबंध किससे है? मध्य पाषाण काल में। तो आपका उत्तर क्या है? बी जो है बिल्कुल सही है। ठीक है, बी आपका क्या है? बिल्कुल सही है। आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला समाप्त हुआ। कल हम पुनः जो है प्रागैतिहासिक काल से संबंधित 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ पुनः हम उपस्थित होंगे। आपकी क्लास लगभग सवा ग्यारह बजे तक जो है बिल्कुल स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, सवा ग्यारह बजे तक निश्चित रूप से आपकी स्टार्ट हो जाएगी। आप और आपके जो सगे संबंधी जो मित्र हैं, आप जिन ग्रुप में संबंधित हैं, उनको जो है आप सूचित कर दीजिएगा कि 11 से 12 आपकी PRACTICE SET चल रही है। जो चैप्टर वाइज जो है लगातार श्रृंखला यह बनी रहेगी। जो आपके आगामी परीक्षा जो कुछ भी होगा उसमें आपको जो है यह सब चीजें बहुत ही सहायक सिद्ध होंगी। ठीक है, आज की क्लास यहीं तक। आप लोगों से निवेदन है, जितने भी मित्र जुड़े हैं 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में किसने कितना किया जिसको आप हमको बता दीजिए, जिससे हम अच्छे ढंग से आप देख लें। ठीक है, यहाँ पर हमने हम देख रहे हैं कोई 25 किया है, कोई 23 किया है, कोई 22 किया है। तो आप लोग निश्चित रूप से अगर जुड़े रहेंगे तो आप निश्चित रूप से अच्छा करेंगे। आज की क्लास यहीं तक मित्र, धन्यवाद। और एक और बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना हम देना चाह रहे हैं, जो आपकी ऑफलाइन, यहां पर ध्यान दीजिएगा, आपके लिए ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों कक्षाएं चल रही हैं। ठीक है, आपके लिए ऑफलाइन और ऑनलाइन कक्षाएं जो है दोनों चल रही हैं। ध्यान दीजिएगा, अगर हम ऑफलाइन, अगर हम ऑनलाइन क्लास की बात करते हैं, ऑनलाइन की क्लास 10 से 11 चल रही है। ठीक है, 10 से 11 क्या चल रही है आपकी ऑनलाइन क्लास चल रही है, जिसमें हम दक्कनी, दक्कनी लघु चित्र पढ़ा रहे हैं, लघु चित्रकला पढ़ा रहे हैं। दूसरा आपका जो क्लास चल रहा है 12 से 1, जिसमें जो है आपका प्रागैतिहासिक काल से स्टार्ट हुआ है। ठीक है, यह दोनों टाइमिंग जो है आपकी ऑनलाइन क्लास की है। अगर हम ऑफलाइन क्लास की बात करते हैं तो वह क्लास आपका जो है 4 से 6 पीएम क्लास आपकी चल रही ऑफलाइन की क्लास। ठीक है, जो भी मित्र जो है पढ़ना चाहते हैं वह अपना जल्दी से जल्दी जो है एडमिशन करा लें, अन्यथा जो है आपकी टॉपिक आगे चला जाएगा। ठीक है, जो आपके 4 से ज-, जो 6 की क्लास चल रही है, यह क्लास जो है आपका बैंक रोड प्रोफेसर कॉलोनी के सामने जो है चंद्रा इंस्टीट्यूट में चल रहा है। ठीक है मित्र, आज की क्लास यहीं तक। कल जो है हम पुनः 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ उपस्थित होंगे। धन्यवाद।